हेलो गाइस, स्वागत है आपका study service online coaching academy में। मैं स्वाति, और जैसे कि आप सभी को पता है कि HP TET अगर आप तैयार कर रहे हैं तो उसके लिए जो है मैं डेली आपको जो है चाइल्ड डेवलपमेंट से रिलेटेड जो है आपको सेशंस लेकर के आती हूँ। जो भी उसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके बनेंगे वो सारे के सारे आप मेरे साथ करेंगे। इससे पहले कि हम सेशन को स्टार्ट करें, मैं आपको बता दूँ कि, अ, study service जो है HP TET की तैयारी करवाता है, चाहे आपका आर्ट्स हो, चाहे मेडिकल हो, नॉन मेडिकल हो। और अगर आप जो है कोर्सेज को ज्वाइन करना चाहते हैं तो फर्स्ट फेब से जो है हमारे नए बैच स्टार्ट हो रहे हैं, तो उसके लिए एडमिशन हमारी स्टार्ट हो चुकी है। तो उन नए बैच में जो है आप एडमिट हो सकते हैं और आप जो है 50% डिस्काउंट आपको जो है कोर्सेज पे चल रहा है, तो आप कोर्सेज के प्राइस यहाँ पे चेक कर सकते हैं। ये सारे के सारे प्राइसेस आपको इन्हीं प्राइसेस पे जो है आप अपने कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए तो स्टार्ट करते हैं आज के सेशंस को। फिर भी कोई डाउट होगा तो आप जो है, अ, कमेंट सेशन में कमेंट कर सकते हैं और मुझे कमेंट करके ये भी जरूर बताइएगा और मोटिवेट कीजिएगा कि आपको जो है किस तरह से मेरा सेशंस ये लग रहा है। तो चलिए, हर बार आपकी इच्छा होती थी कि मैं आपके लिए सेशंस लेकर आऊं, तो इस बार जो है मैंने आपका सेशन स्टार्ट कर दिया है। चलिए तो अपने फर्स्ट क्वेश्चंस की ओर चलते हैं और साथ में जो है बहुत सारी चीजें और भी एक्स्ट्रा भी हम इसमें जानेंगे कि क्या-क्या इंपॉर्टेंट है। तो हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन है according to Orphan conditioning learning is based on. तो मैं जो है अपनी वीडियोस ऑफ कर लेती हूँ ताकि आप जो है अच्छे से क्वेश्चन को जो है देख सको। चलिए तो ऑर्फेंट कंडीशनिंग की अगर हम बात करें, इसका मतलब होता है हिंदी में क्रिया प्रसूत, क्रिया प्रसूत सिद्धांत। तो आपने बताना है कि जो क्रिया प्रसूत सिद्धांत के अनुसार जो है अधिगम आधारित है। लर्निंग मतलब अधिगम आपका, तो अधिगम आधारित है। तो जो भी आपका मीडियम हो, आपने डरना नहीं है, दोनों मीडियम में मैं आपको एक्सप्लेन करूँगी। नंबर वन ऑप्शन है हेरेडिटी यानी कि आपका अनुवांशिकता। सेकंड है एनवायरमेंट यानी कि पर्यावरण पर। थर्ड है बायोलॉजिकल यानी कि जैविक कारकों पर। मेंटल फैक्टर यानी कि मानसिक कारकों पर। तो आपने जो है ऑर्फन कंडीशनिंग थ्योरी जो है वो पढ़ रखी होगी कि, अ, जो है ऑर्फन कंडीशनिंग थ्योरी जो है वो किसने दे रखी है। मुझे कमेंट करके जरूर आप सेशन में बताएँ इसमें कि ऑर्फन कंडीशनिंग थ्योरी जो है वो किसने दे रखी है। और उसमें जो अधिगम होता है, अधिगम को जो है मतलब सीखना है ना, अधिगम का मतलब है सीखना। तो सीखने की अगर हम बात करें तो यहाँ पे जो, अ, क्रिया प्रसूत सिद्धांत के अंदर जो बताया गया है वो आपका, अ, यहाँ पे राइट आंसर होगा एनवायरनमेंट से। तो यहाँ पे बताया गया है कि जो चीजें सीखी जाती थी वो वातावरण पर आधारित होती थी, पर्यावरण पर जो है आपकी आधारित होती। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सेकंड जो है वो आपका राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास कि according to modern view इंटेलिजेंस इज, तो यहाँ पे जो है बताना है आपको कि मॉडर्न व्यू के अकॉर्डिंग जो है बुद्धि जो है वो क्या है, यानी कि अगर हम बिल्कुल हिंदी में कहें तो आधुनिक अवधारणा के अकॉर्डिंग जो है बुद्धि डैश है। नंबर वन, वन डायमेंशनल यानी कि एक आयामी, टू डायमेंशनल द्विआयामी, मल्टी डायमेंशनल यानी कि बहुआयामी, और नन ऑफ दीज इनमें से कोई नहीं। तो आपने जो है इस कॉन्सेप्ट को जो है इंटेलिजेंस वालों को जो है अच्छे से पढ़ रखा होगा और इसमें जो है मल्टी डायमेंशनल की बात की गई है। आधुनिक अवधारणा के अकॉर्डिंग जो है मल्टी डायमेंशनल की बात कर रखी है। तो ये जो कॉन्सेप्ट है, जो जो मैं डेली क्वेश्चंस करवाती हूँ, कॉन्सेप्ट को आप ध्यान में रखें कि कौन कौन से कॉन्सेप्ट आ रहे हैं, वहीं से क्वेश्चंस आते हैं उन्हीं कॉन्सेप्ट में से। चलिए तो नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट हमारे पास है, नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट में है first stage of motivation cycle. तो ये जो मोटिवेशंस वाला कॉन्सेप्ट है आपका वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इसमें मोटिवेशन साइकिल दिया गया है। तो यहाँ पे मोटिवेशन साइकिल की अगर हम बात करें तो आपने बताना है इसमें फर्स्ट स्टेज कौन सी है। तो चार स्टेजेस बताई गई है उसमें। तो जो भी आपका <clears throat> मोटिवेशन का मतलब अभिप्रेरणा है ना, साइकिल को चक्र कहते हैं आप। तो नंबर वन गोल बताया गया है यानी कि लक्ष्य बताया गया है, या फिर ड्राइव, ड्राइव को आप कहते हैं अंतनोद, अंतनोद बताया गया है, इंसेंटिव या फिर प्रलोभन बताया गया है, या फिर नीड यानी कि आवश्यकता बताई गई है। तो यहाँ पे जो है मैं आपको साथ में बता भी देती हूँ, मैं आपको जो है इसका सर्कल बनाकर दिखा देती हूँ कि किस तरह से है इसका सर्कल क्या रहता है। तो देखिए ये आपका जो है इसका सर्कल रहता है। सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे नीड की, है ना। नीड होती हमें किसी चीज की आवश्यकता होती है तभी हम क्या करते हैं। मान लो हमें जो है जॉब की आवश्यकता है, इसीलिए तो हम तैयारी कर रहे हैं ना। अगर नहीं होती तो शायद हम नहीं करते। फिर हम क्या करते हैं, हमें दूसरे स्टेज पे जो है ड्राइव होता, अंतनोद चाहिए होता है ना। फिर हमें जो है जैसे मान लो हमें पता है कि हमें टीचर बनना, तो हमने उसके लिए क्या किया, सर्च करना शुरू किया कि टीचर के लिए क्या क्या करना है। फिर हमें पता चला कि टेट करना पड़ता है पहले, तो आप टेट की तैयारी कर रहे हैं। टेट की तैयारी करते करते आपको क्या चाहिए, कुछ इंसेंटिव ही चाहिए, है ना। इंसेंटिव मतलब जैसे टेट हो जाता है तो आप पीजीटी, टीजीटी, सॉरी टीजीटी के लिए एलिजिबल हो जाते हैं, तो इंसेंटिव मिल गया, आपका टेट हो गया, फिर आप अपने गोल तक पहुँच जाएँगे तैयारी करके। तो इस तरह से जो है ये चार स्टेजेस बता रखी हैं। तो आप जरूर मोटिवेशन वाला जो कॉन्सेप्ट है उसको जरूर पढ़ के जाए एग्जाम में, आपको यहाँ से हंड्रेड एंड वन परसेंट क्वेश्चन देखने को मिलेगा। चलिए नेक्स्ट कॉन्सेप्ट पे चलते हैं। फिर से जो है आप, आपका आईक्यू वाला है।
तो कई बार जो है आईक्यू की जो है फुल फॉर्म पूछ ली जाती है, तो आपका जो है इंटेलिजेंस क्वोशेंट जो है इसकी जो है फुल फॉर्म रहती है। और कई बार पूछ लिया जाता है व्हाट इज आईक्यू, तो आईक्यू जो है वो इंटेलिजेंस को मेजर करने का जो है एक आ, कह सकते हैं कि जैसे हम हाइट को मेजर करते हैं तो उसके लिए हमें क्या होता है, फीट होता है, है ना, यूनिट होती है ना। और अगर हम वेट को मेजर करते हैं तो उसके लिए जो है आपके पास जो है केजी होता है, तो वो यूनिट है। तो उसी तरह से आईक्यू क्या है, इंटेलिजेंस को मेजर करने की यूनिट है। तो क्वेश्चन क्या है, question number four, IQ of mentally challenge children will be. तो आपने बताना है कि जो मेंटली चैलेंज जो बच्चे होते हैं उनके आईक्यू लेवल क्या रहता है। तो मेंटली चैलेंज का मतलब मानसिक रूप से चुनौतीग्रस्त बालक आपके। तो नंबर वन बिलो सेवेंटी की सेवेंटी से नीचे, सेवेंटी टू सेवेंटी नाइन या फिर एटी टू एटी नाइन या फिर नाइन्टी टू नाइन, हाँ यहाँ पे नाइन्टी टू नाइन्टी नाइन। तो यहाँ पे क्या राइट आंसर हो जाएगा आपका, बिलो सेवेंटी, सत्तर से नीचे जो है वो आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। तो यहाँ पे जो है आप थोड़ा सा ये भी देख सकते हैं साथ में आईक्यू रेंजेस होती है। अच्छा, ये जो क्लासिफिकेशन कर रखी है तो ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, और यहाँ पे बता रखा है 130 से अबव है किसी का अगर आईक्यू लेवल तो वेरी सुपीरियर होता है, 120 टू 130 तो सुपीरियर है, 100 से लेकर 110 से लेकर के 119 या 20 तक है तो हाई एवरेज स्टूडेंट होता है, और 90 टू 109 या 1010 की अगर बात करें तो एवरेज होता है, 80 टू 89 या 90 जो है तो लो एवरेज होता है, 70 टू 79 जो बॉर्डर लाइन स्टूडेंट होता है, बिलो 70 यानी कि इंटेलेक्चुअली डिसेबल होता है। तो ये सब चीजें जो है ये आपको एक टेबल बताया गया है जो आपको इंटेलिजेंस वाले टॉपिक में मिल जाएगा। तो इस टेबल को आप जरूर देख के जाए एक बार ताकि आपको पता चल सके, और यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं हर बार ही, ये टॉपिक वेरी वेरी इंपॉर्टेंट आपके लिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एरिक्सन से है, तो एरिक्सन से हमने पिछली क्लास में भी किया था, Erikson stage for adolescence is. तो यहाँ पे आपको मैंने पिछली क्लास में भी बताया था कि एरिक्सन ने क्या दे रखी है, स्टेजेस दे रखी है, एट स्टेजेस दे रखी है ना। और एरिक्सन जो है वो सोशल सोशो सोशो थ्योरी की ही बात करता है, यानी कि सामाजिक थ्योरी की सिद्धांत की ही बात करता है। तो यहाँ पे बोलता है कि बताना है कि जो एडोलसेंस है, किशोर अवस्था है उसकी एरिक्सन मैंने जो बता रखी है बच्चे की, उसमें बच्चा जो है कौन से स्टेज में होता है। Number one identity versus role confusion, कि बच्चा जो है यहाँ पे जो बच्चा जो है पहचान बनाम भूमिका में भ्रम में रहता है, या ट्रस्ट वर्सेस मिसट्रस्ट यानी कि विश्वास बनाम अविश्वास में, ऑटोनॉमी वर्सेस शेम स्वतंत्रता बनाम शर्म में, और इनिशिएटिव वर्सेस गिल्ट यानी कि पहल बनाम अपराध में। तो ये जो है आपने यहाँ पे सही आंसर इसका बताना है। तो यहाँ पे क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए जो है आपका आइडेंटिटी वर्सेस रोल कंफ्यूजन में जो है बच्चा एडोलसेंस में अंदर रहता। तो बच्चे को कभी लगता है कि वो हमेशा जो है अपनी पहचान बनाने की कोशिश करता है, है ना, अपनी आइडेंटिटी को लेकर के जो है वो हमेशा ही जो है बनाने की कोशिश करता है। कई बार वो अपने ही रोल को लेकर के कंफ्यूज हो जाता है। तो आप यहाँ पे देख भी सकते हैं, इस टेबल के अंदर भी बता रखा है कि ये है जो बच्चे के एडोलसेंस एज है और बच्चा जो है आइडेंटिटी वर्सेस रोल को लेकर कंफ्यूजन में रहता है, है ना। तो यहाँ पे और भी बता रखी है, आप इसे भी जो है स्क्रीनशॉट कर सकते हैं और देख सकते हैं कि ट्रस्ट वर्सेस मिसट्रस्ट में बच्चा जो है कब से कब तक रहता है, ऑटोनॉमी वर्सेस स्टेज में जो है जो रहती है ऑटोनॉमी और शेम वाली, ये कब से कब तक रहती है, ये सब स्टेजेस यहाँ पे बता रखी है। आप इसे जो है एक बार जरूर पढ़ें, ये टेबल वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, यही एरिक्सन की एट की एट स्टेजेस है। चलिए, तो आई होप आपको ये जो है मेरी बात क्लियर होगी होगी। नेक्स्ट क्वेश्चंस देखते हैं अपना। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास question number six. Question number six क्या कहता है, according to humanism central point of personality. तो यहाँ पे आपने जो है बताना है कि ह्यूमनिज्म के अकॉर्डिंग जो है पर्सनैलिटी जो है या व्यक्तित्व का जो केंद्र बिंदु है वो क्या है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर वन है आपका एथ, सेकंड है सुपर ईगो, थर्ड एनवायरनमेंट और फोर्थ है सेल्फ। तो आपने जो है कॉन्सेप्ट पढ़ रखा होगा ईद, ईदम, ईगो वाला, है ना, तो वो भी आप जरूर पढ़ें, उस कॉन्सेप्ट को जो है जरूर पढ़ना है आपने, है ना, उस कॉन्सेप्ट को भी। तो ऑप्शन से मुझे याद है कि आपने उन कॉन्सेप्ट को जरूर पढ़ना है उसको। इसका जो राइट आंसर है वो सेल्फ है, ऑप्शन नंबर फोर जो है वो यहाँ पे सही आंसर है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन क्या कहता है, तो क्वेश्चन नंबर सेवन है एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग डिवेलप ड्यूरिंग। तो आपने बताना है कि जो अमूर्त चिंतन होता है या फिर जिसे आप जो अमूर्त चिंतन ही कहते हैं, उसका जो विकास है वो कब होता है। Number one pre operational stage में। अच्छा, ये जो है ये पियाजे की थ्योरी का है, है ना, पियाजे की थ्योरी आपने पढ़ रखी होगी, तो उसकी जो चार स्टेजेस हैं उनमें से है। तो बता रखा है कि बच्चे की एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग कब डेवलप होती है, प्री ऑपरेशनल स्टेज में, मतलब पूर्व सक्रियात्मक अवस्था में, पूर्व सक्रियात्मक अवस्था में, फॉर्मल ऑपरेशनल यानी कि औपचारिक, औपचारिक सक्रियात्मक अवस्था में, या फिर कंक्रीट ऑपरेशनल यानी कि मूर्त सक्रियात्मक अवस्था में, सेंसरी मोटर स्टेज या संवेदी पेशीय अवस्था में। तो ये चार की चार जो है आपको स्टेजेस दे रखी हैं, तो आपने बताना है इसमें कि किस में होती है ना। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा आपका, Second option formal operational stage, औपचारिक अवस्था में। तो उस समय जो है बच्चा एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग करता है, है ना। बच्चा जो है जो चीजें नहीं होती है उन चीजों के बारे में भी सोचता है, उसे लगता है कि हाँ ऐसा भी हो सकता है, है ना, ऐसा नहीं ऐसा भी हो सकता है। तो वो सब चीजें जो है बच्चा कब करता है, फॉर्मल, जो उसके पियाजे के द्वारा दी गई स्टेजेस हैं, जिसमें फोर्थ जो आपकी फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज आती है उसी में बच्चा सोचता है। तो ये देखिए यहाँ पे फोर्थ स्टेज आप देख सकते हैं, इसमें थिंकिंग अबाउट हाइपोथेटिकल, हाइपोथेटिकल का मतलब होता है परिकल्पनात्मक चिंतन करना, है ना। तो sensories and processing abstract thought, और इसमें डेवलपमेंट, डेवलपमेंटल फिनोमिना की बात करें तो क्या होता है, एब्स्ट्रैक्ट लॉजिक लगाता है बच्चा, potential for the mature moral reasoning होती है बच्चे की, तो ये सब है। और चार स्टेजेस कौन कौन सी, नंबर वन पे सेंसरी मोटर आती है, सेकंड पे प्री ऑपरेशनल, थर्ड पे कंक्रीट ऑपरेशनल और फोर्थ में फॉर्मल ऑपरेशनल। तो नंबर वाइज जो है इनको जरूर याद करें। थर्ड, थर्ड क्वेश्चन बन सकता है कि बर्थ से लेके दो साल तक बच्चे कौन सी स्टेज में होता है, है ना, दो से छह तक कौन से होता है, छह से ग्यारह तक और बारह से लेके अडल्टहुड तक कौन सी स्टेज में होता है। तो ऐसा भी क्वेश्चन आपको आ सकता है। तो इसे जो है जरूर आप जो है एक बार जो है अच्छे से पढ़ के जाएँ। देखो ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं पेपर में और ऐसे ही आएँगे आपको, आप देखेंगे खुद पेपर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं, करेक्ट मैचेस। आपने करेक्ट मैच करना यहाँ पे आपको दे रखा है, आपके जो साइकोलॉजिस्ट हैं उनके नाम है, साथ में उनके जो जो चीजें उनके द्वारा दी गई हैं उसके बारे में बात की गई है। तो नंबर वन है ईथ, मैस्लो ने दे रखा है क्या, तो नहीं, मैस्लो की जो थ्योरी है वो आपकी अलग थ्योरी है, तो ये उन्होंने यहाँ पे नहीं दे रखा है, है ना। तो इसके बाद हम देखते हैं सेकंड है आइडेंटिटी, तो फ्राइड ने दे रखी है क्या, तो आइडेंटिटी भी जो है वो फ्राइड के द्वारा यहाँ पे आ, अच्छा क्वेश्चन नंबर एट है हमारा, है तो ये भी इनके द्वारा नहीं दी गई है, फ्राइड के द्वारा नहीं दिया गया है। फिर है सेल्फ, तो सेल्फ भी स्किनर ने नहीं दिया है, स्किनर की थ्योरी कंडीशनिंग वाली है हमारी, है ना। और जेड पी डी, यस ये राइट है, जेड पी डी जो है वो वाइगोत्स्की के द्वारा ही दी गई है। तो कई बार जेड पी डी की फुल फॉर्म आ जाती है, तो zone of proximal distal, distal, ठीक। तो इसको जो है आपने एक बार देख लेना है अच्छे से, जेड पी डी की फुल फॉर्म भी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है हमारे पास। नेक्स्ट है who gave the concept of intelligence quotient. तो ये मैंने आपको अभी बताई थी full form intelligence quotient IQ की। तो बताना है कि किसके द्वारा जो है ये कॉन्सेप्ट दिया गया है। तो कॉन्सेप्ट पूछा गया है यहाँ पे, डिपेल्प नहीं पूछा गया। Number one Alfred Binet, second है आ, आपका जो है <clears throat> थियोडोर साइमन और थर्ड है विलियम स्टेन और फोर्थ है रॉबर्ट स्टेनबर्ग। तो यहाँ पे क्या राइट आंसर होगा, किसके द्वारा दिया गया? विलियम स्टेनबर्ग के द्वारा जो है यहाँ पे आपका सही आंसर हो जाएगा। इन्होंने जो है इंटेलिजेंट क्वेश्चन का कॉन्सेप्ट दिया है, कॉन्सेप्ट जो दिया है वो इन्होंने दिया है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट हमारा आता है क्वेश्चन नंबर टेन। तो क्वेश्चन नंबर टेन है एक्सट्रोवर्ट एंड इंट्रोवर्ट। तो आपने जो है पढ़ रखा होगा जे जुंग का सिद्धांत पढ़ रखा होगा। तो उनके द्वारा जो है तीन तरह के जो है बताए गए हैं कि तीन तरह के लोग होते हैं। एक होते हैं आपका इंट्रोवर्ट, एक एक्सट्रोवर्ट और एक एम्बीवर्ट्स, है ना, तीन तरह के बताए गए। तो यहाँ पे बोला गया है कि किसके द्वारा जो है ये दिया गया है सिद्धांत, और <laughs> मैंने पहले ही बता दिया आपको किसने दिया है, जुंग ने दिया है ना। चलिए, तो ये जो है इनका राइट आंसर था। तो उनके द्वारा दिया गया सिद्धांत है और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो तीन तरह का बताया था उन्होंने। तो यहाँ पे आप ये भी देख सकते हैं कि एक्स्ट्रावर्ट वाले जो होते हैं वो कैसे होते हैं, इंट्रोवर्ट वाले जो है वो कैसे होते हैं कि वो शांत रहते हैं, है ना, रिजर्व टाइप के होते हैं, शाई टाइप के होते हैं, साइलेंट होते हैं, पैसिव होते हैं, एक्सेट्रा, रिजिड होते हैं। और जो एक्स्ट्रावर्ट होते हैं ज्यादा बोलने वाले होते हैं, है ना, सोशलाइजेशन अच्छी होती है, आउट गोइंग होते हैं, ऑप्टिमिस्ट होते हैं, एक्टिव होते हैं। तो ये सब चीजें इसमें रहती हैं। तो आपने जो है इस पूरी क्लास को जो है देख लिया है और डेली जो है इसी तरह से आपको जो है क्वेश्चंस हमारे जो है द्वारा प्रोवाइड करवाए जाते हैं। और उम्मीद करती हूँ कि आप सभी को जो है ये हमारे सेशन जो है अच्छे लग रहे होंगे। और आप जो है वीडियो को जरूर जो है लाइक कर रहे हैं और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। और अगर आप चाहते हैं कि आप Online coaching study service के साथ करना चाहते हैं, विद कॉन्सेप्ट हमारे पास पढ़ना चाहते हैं, फुल कोर्स आप ज्वाइन करना चाहते हैं, तो मैंने कहा कि हमारा न्यू बैच जो है, मैंने आपको अभी बताया कि हमारे जो न्यू बैच है वो स्टार्ट होने जा रहे हैं। फर्स्ट जैन से जो है इसकी क्लासेस स्टार्ट होने जा रही है न्यू बैचेस की। Online coaching रहती है हमारे पास, जिसमें डे की क्लासेस अवेलेबल हैं। डे में आप जो है क्लासेस लगा सकते हैं। साथ में जो लाइव क्लास होती है उसकी रिकॉर्डिंग भी दी जाती है। मान लो आप डे में नहीं लगा सकते हैं तो आप जो है उसे रिकॉर्डिंग फॉर्म में देख सकते हैं, सेम उसी क्लास को जो डे में क्लास हुई है। तो विद मॉक टेस्ट आपके रहते हैं, विद नियर बाई आपको क्रैश कोर्स भी उसमें प्रोवाइड करवाया जाता है, तो इंक्लूडेड रहता है। तो आप जो है कोर्सेज को ज्वाइन कर सकते हैं, चाहे आप मेडिकल के हो, नॉन मेडिकल के हो, आर्ट्स हो या एलटी हो आपका, तो सारे कोर्सेज ज्वाइन कर सकते हैं हमारे। चलिए, तो thank you so much for watching this video. और मोर इन्फॉर्मेशन के लिए जो है seven five nine one zero four six six double zero पे जो है आप कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। और आई होप कि आपको जो है हमारी क्लास अच्छी लगी होगी। इसी तरह से जो है study Service के साथ बने रहिए और कमेंट जरूर करके बताएं मुझे, ताकि आप मुझे भी थोड़ी फीडबैक मिले कि आपको जो है क्लासेस कैसी लगी। Thank you so much.